बार बार चौवन muslim कंट्री, छप्पन muslim कंट्री, अभी इसराइल मारा बम और इसका भी सत्यानाश, उसका भी सत्यानाश, इसराइल सबको घुटनों पर लाएगा। अरे सुन लो सुन लो इत्मीनान से, अमीश देवगन आप भी सुन लो इत्मीनान से, ये तो इतने कद के हो, उछल के इतना बड़ा बन जाते हो जबरदस्ती। इसराइल जालिम है और इसराइल वैसे ही है जैसे भारत में उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले इंग्लैंड। फिलिस्तीन वाले किस चीज की लड़ाई लड़ रहे हैं? ये मूर्ख का रोटी नहीं खाते, इतिहास नहीं पढ़ते हैं। उन्नीस सौ अड़तालीस से अब तक वो आजादी की ही लड़ाई लड़ रहे हैं। पूरी दुनिया से यहूदी को धुतकारा गया, भगाया गया और आखिरी में फिलिस्तीन के मुसलमानों ने इंसानियत के नाम पर उन्हें अपनाया। और सारी गोदी मीडिया वहां गई, एक आध बम अगर गिर गया तो लौट के आएंगे भी नहीं। आप लोहा मानिए, हम किसी का लोहा हुआ नहीं मानते। हम लोग बाय नेचर लड़ने और मरने वाले हैं। हम लोग कैप्टन अब्दुल हमीद के नस्ल के हैं। भारत एक स्वतंत्र देश है और भारत में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, इसलिए मैं कोई इजराइल के पक्ष में खड़ा है मैं उसका विरोध नहीं कर रहा हूँ। कोई फिलिस्तीन के पक्ष में खड़ा है उसका विरोध भी उसे नहीं करना चाहिए जो इजराइल के पक्ष में खड़े हैं। वो उनका तर्क उनके पास, हमारा तर्क हमारे पास। लेकिन जब आप हमसे पूछेंगे कि आप कहाँ खड़े हैं तो यहाँ से फिर बात शुरू होगी कि भाई आप कहाँ खड़े हैं और क्यों खड़े हैं। और वो लोग जो इसराइल के पक्ष में खड़े हैं, मैं गुजारिश करूंगा कि वो भी सुन लें कि मैं क्यों फिलिस्तीन के पक्ष में खड़ा हूं। ये तर्क उनको जानना चाहिए। पहली बात ये, पहले मैं भारत से शुरू कर रहा हूं फिर मैं इसराइल जाऊंगा, ठीक है। पहली बात यह है कि भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद हुआ और इसराइल का क़याम उन्नीस सौ अड़तालीस में हुआ, लेकिन इसराइल को बहैसियत मुल्क के, यानी उसको एक देश, स्वतंत्र राष्ट्र भारत ने स्वीकार नहीं किया। भारत ने स्वीकार कब नहीं किया? जब भारत स्वतंत्र हो चुका, भारत का अपना संविधान उन्नीस सौ पचास में जब लागू हो चुका, जब जवाहरलाल नेहरू जैसे लीडर थे, सरदार पटेल जैसे लीडर थे, और उससे पहले अगर कर लें अड़तालीस तकरीबन फिलिस्तीन के इसराइल मुल्क के ऐलान के बाद गांधी जी की हत्या हुई, तो न गांधी जी ने तस्लीम किया, न नेहरू ने तस्लीम किया, न सरदार पटेल ने तस्लीम किया। सरदार पटेल के बारे में वो लोग जो आज इसराइल का पक्ष कहीं ना कहीं ले रहे हैं, सरदार पटेल के विषय में वो हमेशा ये कहते हैं कि वो बहुत दूर दृष्टि उनके पास थी और पूरी दुनिया की सियासत पर उनकी नज़र थी और उनके अंदर निर्णय लेने की क्षमता थी। मैं पूछता हूं उन लोगों से सवाल जो इसराइल का समर्थन कर रहे हैं कि सरदार पटेल की जब इतनी बड़ी क्षमता थी आप ही कहते हो, हम तो मानते ही है। तो सरदार पटेल ने इसराइल को खारिज कर दिया, यानी देश माना ही नहीं, उसे अलोकतांत्रिक असंवैधानिक देश माना, उसे देश का दर्जा भारत ने नहीं दिया। दूसरी सरकार आई, नेहरू जी के बाद इंदिरा आई, कई राष्ट्रपति आए, बड़े बड़े योग्य लोग भारत में थे, बड़े बड़े विद्वान लोग भारत में थे, बड़े बड़े लेखक थे, बड़े बड़े पत्रकार थे। ये नए निराले कौन से पत्रकार आ गए जो चिल्ला चिल्ले हई हाय हई हाय वहां कर रहा है ना लेफ्ट राइट, आप देख रहे हैं एक वो भी चली गई है, अरे एक वो भी चली गई है, आ, तीन तैतीस चौंतीस किलो वाली, तराजू पे तौलिएगा तो चौंतीस किलो ज्यादा वजन नहीं है।
सोशल मीडिया कहलाता है। रूबी का खबर पे वजन होनी चाहिए ना।
हाँ, खबर में वजन यह है कि किसी भी कीमत पर पूर्वोत्तर जल जाए नहीं जाएंगे, किसी भी कीमत पर मॉब लिंचिंग हो जाए, मजलूम को मतलब किसी के साथ जुल्म हो जाए, किसी का घर लूट जाए, कोई तबाह हो जाए, कोई बर्बाद हो जाए, नहीं दिखाना हमको। अगर एंगल muslim का मिल जाए सिर्फ, वह फिर तो माइक और सब कैमरा लेके ऐसा दौड़ता है लोग जैसे लग रहा कि परले आ रहा पीछे से कोई दुश्मन दौड़ा रहा हूं।
लेकिन लेकिन सवाल यह है कि सवाल यह है कि इजराइल ने कसम खा लिया है, अब हमास को मिटा दिया जाएगा।
मैं मैं वो सब जगह आ रहा हूं, जरा दो तीन मिनट और टाइम दीजिएगा। तो भारत में इंदिरा गांधी का समय आया, फिलिस्तीनी मुक्ति का संग्राम शुरू हुआ, फिलिस्तीनी मुक्ति संगठन नाम का एक संगठन बना जिसके मुखिया थे यासिर अराफात। यासिर अराफात जब फिलिस्तीनी मुक्ति की लड़ाई लड़ रहे थे तो भारत उस मुक्ति संग्राम का साथी बना। यह पहले समझना यहां के लोगों को। तो इंदिरा गांधी जो दुर्गा की अवतार और न जाने कितनी अवतार और कितनी उपाधियां मिली है, modi जी को तो अभी मिला भी नहीं है। इंदिरा गांधी जी को नहीं नहीं कोई गुरु नहीं, अभी बता रहा हूं मैं, अभी तो फेल हो गए <laughs> बता रहा हूं मैं, वहां आ रहा हूं, अब भक्तजन कहीं नाराज ना हो जाएं।
modi जी विश्व गुरु है।
तो इंदिरा गांधी जी ने फिलिस्तीनी मुक्ति को समर्थन दिया और यासिर अरफात को अपना भाई माना। ऐतिहासिक क्षण एक बता रहा हूं, जब दुर्भाग्यपूर्ण घटना में इंदिरा गांधी जी की हत्या हुई, यासिर अरफात आए भारत, दिल्ली, दिल्ली की सड़क पर फूट फूट कर वो रो रहे थे बच्चों की तरह और कह रहे थे कि मेरी बहन इस दुनिया से चली गई, मैं अनाथ हो गया, मैं मैंने एक मजबूत बहन खो दिया, एक मजबूत दोस्त खो दिया। भारत के लोगों जो इसराइल का कथित तौर पर समर्थन कर रहे हो, इंदिरा गांधी के उस दृश्य को और यासिर अरफात के उस दृश्य को एक बार दोहराओ।
लेकिन सवाल यह है,
अगर ये दो मिनट और मैं बोल दो, वहां से लेकर राजीव गांधी तक फिलिस्तीन भारत का मित्र, भारत का सहयोगी और फिलिस्तीन के तमाम उन लड़ाइयों को जिसको ये लोग अब आतंकवादी कह रहे हैं, मुक्ति की जो लड़ाई थी, उस लड़ाई को भारत का समर्थन प्राप्त रहा। दुर्भाग्य से एक प्रधानमंत्री यहाँ हुआ चड्ढी ब्रांड का, कांग्रेस का, जिसने कांग्रेस का सत्यानाश कर दिया था, उसका नाम था पीवी नरसिम्हा राव। उसने इसराइल को देश के रूप में स्वीकार भी किया, उससे संबंध भी बनाया। लेकिन एक और बड़ी घटना यह है कि इसी भारत की धरती पर जिस पार्टी के बल पर आज modi जी प्रधानमंत्री बने हैं, उस पार्टी को खड़ा करने वाली हस्ती जिसका नाम स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी कहा जाता था, अटल बिहारी कमल निशान मांग रहा है हिंदुस्तान, तो वो कमल निशान जिसको निश, जिसकी वजह से modi जी आज बने हैं महान, वो कमल निशान को महान बनाने वाले वो महापुरुष का नाम स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी है, जो स्पष्ट शब्दों में कह रहे हैं, जिनका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल फिर हो रहा दोबारा, भक्तजनों को सुनना चाहिए।
लेकिन सवाल सवाल ये है,
ये भाई कंप्लीट है इतना सा वो कह रहे हैं अटल बिहारी वाजपेयी जी कि अरबों की जमीन इसराइल को खाली करना ही पड़ेगा। हमारी पॉलिसी स्पष्ट है, हम कभी भी ऐसे लोगों के साथ नहीं हैं जो गैर कानूनी तरीके से किसी देश की भूमि को हड़प ले। ये
लेकिन सवाल
आप कहाँ कहाँ
कंप्लीट हो
ये है कि सवाल ये है कि ये कहा जा रहा है कि इजराइल जो है अब हमास को मिटा देगा।
खड़े हैं आप?
गया। हाँ, वो मैं वहां आ रहा हूं।
आप कहाँ खड़े हैं पहले आप ये बता दीजिए।
आपने कहा हम कहाँ खड़े हैं? फिलहाल तो मैं अपने घर में खड़ा हूं, भारत में हूं, भारत के साथ हूं।
हाँ, नहीं, इस मुद्दे पे कहाँ खड़े हैं?
भारत इस मुद्दे पर भी भारत के साथ हूं। इन भक्तों नहीं, भारत नहीं इसराइल के साथ किसने कह दिया?
भारत तो इजराइल के साथ है। modi जी का ट्वीट नहीं पढ़ा
modi जी फिर दोबारा बोल के दिखा दें। मैं आपके इस चैनल से चैलेंज कर रहा हूं। एक बयान गलती से उन्होंने दे दिया, आपने फॉरेन मिनिस्ट्री का वो बयान नहीं सुना क्या?
मैंने, वो भी देखा।
आपने होम मिनिस्ट्री का, फॉरेन मिनिस्ट्री का, डिफेंस मिनिस्ट्री का, और वो गलती से निकल गया, modi जी के मुंह से गलती से निकल गया, स्लिप कर गए।
लेकिन इस लेकिन bjp के नेता जो है, जो सोशल मीडिया है, वो तो इजराइल के साथ हो गई ना भारत में। इंडिया स्टैंड विद Israel चल रहा ट्रेंड।
modi जी कई बार स्लिप किए हैं, अमित शाह भी स्लिप किए हैं, वो स्लिप कर गए हैं। अब वो गलती नहीं मान सकते, वो प्रधानमंत्री हमारे देश के हैं। इतने बड़े देश का प्रधानमंत्री अगर स्लिप भी करता है तो इतनी आसानी से सॉरी नहीं बोलता है। सो modi जी नहीं बोलेंगे। और modi जी को इन modi जी के इस समर्थन का नतीजा ये हुआ कि पूरी भारत की मीडिया, गोदी मीडिया जिसको आप कह रहे हैं, वो modi मीडिया बन गई। और वो तो एक ही दिन में निमट रही थी, हमास से भी, इसराइल से भी, लेबनान से भी, सऊदी से भी, कतर से भी, बहरीन से भी, ओमान से भी, यमन से भी, सीरिया से भी, मिस्र से भी, इराक से भी, और बार बार चौवन muslim कंट्री, छप्पन muslim कंट्री, अभी इसराइल मारा बम, और इसका भी सत्यानाश, उसका भी सत्यानाश, इसराइल सबको घुटनों पर लाएगा। अरे सुन लो, सुन लो इत्मीनान से, अमीश देवगन आप भी सुन लो इत्मीनान से, ये तो इतने कद के हो, उछल के इतना बड़ा बन जाते हो जबरदस्ती।
आप बोलते बोलते मर जाओगे, आपसे पहले भी लोग बोलते बोलते मर चुके हैं।
नहीं, दो घंटा ये चलता है, दो घंटे में गाजा तबाह हो गया, छह घंटे में।
दो घंटा दो घंटा मैं मोबाइल किधर रखा हूं देखो, दस मिनट, पंद्रह मिनट, पांच मिनट, एक सौ ऐसे आपको स्क्रीनशॉट मैंने ले रखे हैं कि बस हमास का काम तमाम, हिज़्बुलाह तो गया, iran तो गया, इराक तो गया, सऊदिया तो गया, सिर्फ बचेगा भारत में ये गोदी मीडिया पा सारी दुनिया चली जाएगी।
हाँ, दस मिनट।
अजीब मामला। और सारी गोदी मीडिया वहां गई, एक आध बम अगर गिर गया तो लौट के आएंगे भी नहीं, ठीक है।
रूबिका भी गई है।
वो भी मैं कह रहा हूं तो धुआं भी न बर्दाश्त कर पाएगी, वो तो ऐसी गाड़ी में छुप छुप के इधर उधर कर रही। मैं दिखा रहा हूं, मैं दिखा रही हूं, अभी मैं सीधे अगर दिखाना ही था तो जाके जरा सा मणिपुर दिखा देते हमको।
कुछ लोग कह रहे हैं बादल को बम बता रही है।
हाँ, वो सब ड्रामे होंगे। इससे पहले भी एक चैनल में आपने देखा था, स्टूडियो में ही लोग सैलाब ला रहे थे, वो भी कांड चल रहा है।
कह रही आतंकवादी कह रही आतंकवादी अटैक हो रहा है इजराइल पर।
टोटल खबरें तो टोटल खबरें फर्जी हैं। सच्ची खबर ये है कि कांटे का टक्कर है। इसराइल को 2006 में उसी हिज़्बुलाह ने 38 दिन के जंग में घुटने टिकवाया था। आप लोहा मानिए, हम किसी का लोहा हुआ नहीं मानते। हम लोग बाय नेचर लड़ने और मरने वाले हैं। हम लोग कैप्टन अब्दुल हमीद के नस्ल के हैं, हम वो नस्ल के नहीं है कि रन छोड़ के भाग जाएं। हम सबको सबक सिखाना जानते हैं। तो आप अगर हमसे जोड़ते हैं तो ये बात नोट कर लीजिएगा कि हम pakistan को भी धूल चटा चुके हैं, हम चाइना से भी लड़ चुके हैं, हम कहीं पीछे हटने वाले नहीं हैं। और इतिहास में कहीं नहीं है।
तो कल को, कल को pakistan अगर हमला कर देगा तो आप muslim muslim भाई भाई करके तो आप pakistan का समर्थन कर देंगे।
कहां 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 pakistan हमला कर देगा?
कश्मीर में आतंकवादी,
कभी ना करेगा pakistan. pakistan की हिम्मत ही नहीं है। सब काम ये खुद करवाते हैं इलेक्शन के लिए।
तो फिर आपका रिश्ता क्या, आपका रिश्ता क्या?
पुलवामा अटैक किसने किया था? एक हजार, सुनिए यूट्यूब पर एक हजार ऐसे एविडेंस आए जिसमें ये पता चला।
अच्छा ये बताइए,
मैं आज एक बड़ी बात बोल रहा हूं, देश के अंदर जितने बम धमाके होते थे अभी नहीं हो रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी की सरकार में नहीं हो रहा। कभी ट्रेन में समझौता एक्सप्रेस में बम ब्लास्ट, कभी मक्का मस्जिद में बम ब्लास्ट, कभी अजमेर में बम ब्लास्ट। ये यहाँ के वो संगठन के लोग हैं जो संगठन के लोग देश को अस्थिर करना चाहते हैं।
लोग सो-, ठीक है, सोशल मीडिया पे ये लोग लिख रहे हैं कि मुसलमान इतना क्यों उछल रहे हैं, कभी जुमा के दिन निकल जाते हैं, या आप ही है इतना चिल्ला के बयान दे रहे हैं, आक्रोश है आपकी ए, भाषा में, तो ये क्यों, क्या रिश्ता है आपका फलस्तीन से?
नहीं नहीं, फलस्तीन से नहीं, पूरी दुनिया के मजलूमों से हमारा रिश्ता है और भारत का भी रिश्ता है। ये तो एक बात क्लियर होना चाहिए। पूरी दुनिया के मजलूमों से जहां भी इंसानियत का कत्लेआम होगा, इंसानियत पर जुल्म होगा, कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक भारत में, काठियावाड़ से लेकर कामरूप तक भारत में, किसी पर जुल्म हो, हिंदू पर, muslim पर, सिख पर, ईसाई, मैं मैं आप फिलिस्तीन आ रहा हूं, किसी पर हो, हिंदू पर, muslim पर हो।
नहीं, इस बार आप फलस्तीन पहुंच गए ना।
कमेंट में लोग आपको कहेंगे कि कश्मीर में जब पंडितों का कत्लेआम हो रहा था तब आप कहाँ थे? तब तो हम दूध पीते बच्चे थे, लेकिन आज एक बात बता दूं, होश में आते ही हमने उनका विरोध किया और बाद में पता चला कि वो भाजपा के ही लोग निकले सब। जगमोहन जो थे वो सब भाजपा के ही लोग थे। अफसोस की बात है। बहरहाल तो हम लोग हमेशा मजलूम के साथ हैं। कश्मीर से लेकर दुनिया के किसी भी हलके में अगर कोई जुल्म करता है तो हम जालिम के खिलाफ खड़े होते हैं। इसराइल जालिम है, इसराइल जालिम है और इसराइल वैसे ही है जैसे भारत में उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले इंग्लैंड था।
जालिम है, हमास क्या है फिर?
हमास वैसे ही है जैसे उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले। देखिए, हमास के साथ और फिलिस्तीन के साथ वो खड़ा है जो नेताजी सुभाष चंद्र बोस के साथ खड़ा था। हमास के साथ, फिलिस्तीन के साथ वो खड़ा है जो खुदीराम बोस के साथ खड़ा था। हमास के साथ, फिलिस्तीन के साथ वो खड़ा है जो शहीद आजम भगत सिंह के साथ खड़ा था। हमास के साथ, फिलिस्तीन के साथ वो खड़ा है जो उन तमाम देश के नाम पर अपनी जान देने वाले महान सपूतों के साथ खड़ा था। इसराइल के साथ वो खड़ा है जो अंग्रेजों की उस वक्त भी मुखबिरी और दलाली करता था और आज भी उसकी आदत वही है।
इनका अपने नाम लिए, वो तो आजादी की लड़ाई लड़ रहे थे, फिलिस्तीन वाले क्या लड़
ये और वो क्या लड़ रहे हैं? हमास किस चीज की लड़ रहे हैं? फिलिस्तीन वाले किस चीज की लड़ाई लड़ रहे हैं? ये मूर्ख का रोटी नहीं खाते, इतिहास नहीं पढ़ते हैं। उन्नीस सौ अड़तालीस से अब तक वो आजादी की ही लड़ाई लड़ रहे हैं। इसराइल को थोपा गया। देखिए, जो ईसाई, जो ईसाई आज आंसू बहा रहा है, जो बेशरम अमेरिका उसकी मदद में आ रहा है, उस बेशरम अमेरिका से ये सवाल है कि जब हिटलर मार मार के मार मार के इनको कचूमर निकाल दिया था और कई लाख कई लाख यहूदियों को खत्म कर दिया था, तब आपने बचे हुए यहूदियों को अपने मुल्क में क्यों नहीं बसाया?
गैस चैम्बर में डाल के,
पूरी दुनिया, अभी कई इतिहास हैं, पूरी दुनिया से यहूदी को धुतकारा गया, भगाया गया और आखिरी में फिलिस्तीन के मुसलमानों ने इंसानियत के नाम पर उन्हें अपनाया। आप यहां रहें, क्या इसका यही आप सिला देंगे? क्या अब आपको हमने रहने दिया तो आप कहेंगे नहीं ये पूरा घर हमें दे दो? ये नहीं चल सकता, किसी कीमत पर नहीं चल सकता।
ठीक है ठीक है। Masjid Al Aqsa से क्या बड़ी ट्रेंड चला, इससे क्या रिश्ता है?
ये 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 पहले जमीन की बात हुई। हाँ। ये फिलिस्तीन और इजराइल के बीच जो झगड़े हैं, दो तरह का झगड़ा है। एक तो जमीन का झगड़ा, स्वतंत्र फिलिस्तीनी राष्ट्र के निर्माण का झगड़ा है। फिलिस्तीन स्वतंत्र हो, उसको निर्णय लेने का पूरा अधिकार हो अपने बारे में, ये असल लड़ाई है पहली, स्वतंत्र फिलिस्तीनी राष्ट्र की लड़ाई। दूसरी लड़ाई है मस्जिद अक्सा की। मस्जिद अक्सा की लड़ाई में भी हम दुनिया के मुसलमानों के साथ हैं और फिलिस्तीन की लड़ाई में दुनिया के इंसाफ पसंद लोगों के साथ हैं। फिलिस्तीन की लड़ाई अलग है, मस्जिद अक्सा की लड़ाई अलग है, दोनों दो लड़ाई है। यह अलग बात है कि सियासत में लोग जोड़ते हैं, फिलिस्तीन के लोगों की मजबूरी है कि उनको वो समर्थन नहीं मिल पाता अगर मस्जिद अक्सा वहां ना होता तो। यह हकीकत है, क्योंकि मुसलमान, मुसलमान जितना जज्बाती है उतना ही मुसलमान बहुत परले दर्जे का, मतलब मैं लफ्ज ढूंढ रहा हूं, क्या बोलूं, अभी जो लोग उछल रहे हैं, एक बात मैं बोलूं लोगों को मिर्ची लग जाएगी। भारत में रैलियां निकल रही हैं, pakistan में भी निकल रहा, बांग्लादेश में भी निकल रहा, दुनिया के कई मुस्लिम मुल्कों में, और एक नारा लग रहा, तेरा मेरा रिश्ता क्या। पूछिए उन नारा लगाने वालों से कि भाई फिलिस्तीन के जो लोग हैं वो किस मसलक के हैं। मसलक तो आपने जाना नहीं, वो शाफ़ई हैं कि हनफी हैं तो
मुसलमान है।
मुसलमान है वो,
और हम काफिर हैं।
आप भी मुसलमान है, तभी तो कह रहे तेरा।
हाँ नहीं तो हमें काफिर कहा जा रहा माइक लगाकर भाई, यहां भारत के अंदर।